Welcome to our YouTube channel Ab Padhega India. आज से हम मैथ का क्लास स्टार्ट करने वाले हैं। यहाँ पर फुल मैथ का। हम जानते हैं कि मैथ हमारे हर एग्ज़ाम में, चाहे कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो, उसमें बहुत ही ज़रूरी है। इसके अलावा कुछ चीज़ें ऐसी होती है मैथ की जो हमारे डे टू डे लाइफ में भी यूज़ आती हैं और ये ज़रूरी भी है, कंपलसरी है you can say. तो आज हम स्टार्ट करेंगे percentage से। Percentage से स्टार्ट करने का बहुत सारा रीज़न है। एक तो ये चैप्टर काफ़ी इंटरेस्टिंग है और बहुत सारे ऐसे इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। उसके अलावा ये हो गया कि आगे समझने में और भी जो चैप्टर्स है उसे समझने में आगे ये काफ़ी हेल्पफुल आएगा, क्योंकि मैं कोशिश करूँगी आगे के भी टाइम में कि इससे रिलेट करके क्वेश्चंस को बताया जाए, इसलिए मैं इससे स्टार्ट कर रही हूँ। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं percentage को। Percentage देखने से पहले हम कुछ चीज़ों को ध्यान में रखते हैं। जैसे percentage का मतलब जैसे ही आता है उसका मतलब हम देख लेते हैं कि percentage का मतलब होता है कितना, सौ, सौ से इसको कनेक्ट करते हैं। तो हम इसको इस तरीके से देख लेते हैं, कुछ वैल्यूज़ देख लेते हैं, उसमें ये आ जाएगा कि कितना परसेंट बराबर हम फ्रैक्शनल्स वैल्यू में कितना ले सकते हैं। ये कुछ चीज़ें याद करने में भी हेल्प सही रहेगा, क्योंकि कभी हमसे जब पूछा जाए तो ऐसे में जब दो चार बार हम percentage को फ्रैक्शनल वैल्यू में चेंज किया हुआ वैल्यू देख लेते हैं तो ऐसे हमारे पास टाइम काफ़ी बच जाता है सॉल्व करने का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे हमारे पास कुछ लिस्ट है, percentage है उसका फ्रैक्शनल वैल्यू है जो कि जनरली यूज़ में आता है। ऐसे आप देखोगे अपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम के क्वेश्चंस में देखोगे तो इस तरीके का percentage का या नंबर का या फ्रैक्शनल वैल्यू का कई बार जिक्र होता है। तो अगर हमारे माइंड में ऐसा हो, हमें पता हो, तो ज़्यादा सही रहेगा फिर हमारे लिए। यहाँ पर जैसे है हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट बराबर कितना है, हंड्रेड परसेंट को हम फ्रैक्शनल वैल्यू में वन लेते हैं, क्योंकि अभी तो मैंने बताया कि परसेंट का मतलब सौ होता है। फिफ्टी परसेंट को क्या करेंगे, वन बाई टू ले सकते हैं फ्रैक्शनल वैल्यू में। ट्वेंटी फाइव परसेंट को वन बाई फोर और ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट को वन बाई एट ले सकते हैं। यहाँ तक तो जनरली हम सब लोग जानते हैं, लेकिन इसके अलावा भी हम कुछ नंबर्स देख लेंगे क्योंकि यूजुअली इन सारे नंबर्स का यूज आते रहता है। थर्टी सेवन पॉइंट फाइव परसेंट कहीं दिया हुआ हो तो हम डायरेक्ट हमारे माइंड में आना चाहिए कितना, three by eight. Sixty two point five दिया हो तो five by eight, eighty seven point five दिया हुआ है तो seven by eight, six point two five दिया हुआ हो तो इसका मतलब one by sixteen, fifteen point two five दिया हो तो कितना nine by sixteen, twenty percent दिया हो तो वन बाई फाइव।
उसी तरीके से अगर फोर्टी परसेंट दिया हो तो two by five, sixty percent तो three by five, eighty percent तो four by five, thirty three whole one by three percent दिया हो तो वन बाई थ्री और इसी का डबल कर देंगे, यानी कि sixty two whole two by three दिया हो तो वन बाई सिक्स और sixty six point whole two by three दिया हो तो टू बाई थ्री, ठीक है। अब हम इसको देखेंगे, यहाँ तक तो हमने देख लिया। ये वैल्यू फ्रेंड्स जब हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो काफ़ी ही बहुत यूज में आता है ये सारे वैल्यूज़। कभी-कभी हमारे पास फ्रैक्शन दे देगा, उसका परसेंट लिखना रहेगा, कभी परसेंट दे देगा, फ्रैक्शन लिखना रहेगा, तो इसे हम फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड्स में कर सकते हैं। इस कारण से इस वैल्यू को थोड़ा आप याद कर लेना, दो चार और पढ़ लेना, ये ऐसे ही याद आ जाएगा। अब और भी जो कई अलग-अलग टाइप्स के क्वेश्चंस हमारे पास पूछे जाते हैं, उसमें से एक इस तरीके का भी पूछा जाता है कि if A is X percent of B then B is, तो हम इसमें कोशिश करेंगे कि कॉन्सेप्ट के साथ साथ हम कुछ ट्रिक का भी यूज कर ले। ट्रिक फ्रेंड्स और कुछ भी नहीं होता, ट्रिक होता है आपका कॉन्सेप्ट का ही जो फाइनल निचोड़ होता है वो ट्रिक होता है। तो कहीं कहीं जब हमारे हमारे यूज़ में आ सकता है तो उसे हम याद कर सकते हैं, उसमें कोई दो मत नहीं है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि अगर एक एक्स परसेंट है बी का तो बी कितना परसेंट होगा ए का, ऐसे कई बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो उसके लिए क्या है कि बी कितना परसेंट होता है, hundred into hundred divided by X, जितना परसेंट है ना उतना से डिवाइड कर देंगे हंड्रेड गुना हंड्रेड को, तो उतना परसेंट हो जाएगा ए, बी ए का उतना परसेंट हो जाएगा। उसी के साथ साथ अगर कह रहा है कि अगर ए एक्स परसेंट ज़्यादा है बी से, ठीक है, ऐसा भी कई बार क्वेश्चन आता है कि ए बी से एक्स परसेंट ज़्यादा है तो बी से बी ए से कितना कम होगा। तो ऐसे सेंस में हम करेंगे कि एक्स यानी जितना परसेंट ज़्यादा है उतना गुना सौ बटा हंड्रेड प्लस जितना ज़्यादा है वो, ये हो गया उसका। अब और भी क्वेश्चन है जैसे कि ए जो है, A number increased by R percent and then again increased by R two percent, तो नेट इंक्रीज कितना होगा, ठीक है। यानी कि अगर पहले किसी संख्या में दस परसेंट बढ़ रहा है, फिर से दस परसेंट बढ़ा रहा है, तो टोटल कितना बढ़ा ये निकालने का रहा है। तो इसके लिए फॉर्मूला है हमारे पास, बढ़ने का मतलब क्या होता है प्लस और घटने का मतलब माइनस, ठीक है। अगर दोनों बढ़ रहा है ना तो आर पर R, R one plus R two और प्लस प्लस, क्योंकि दोनों बढ़ रहा है तो प्लस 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 हो जाएगा, तो plus R one into R two by hundred ये हो जाएगा, इतना परसेंट फाइनल इंक्रीज होगा, ठीक है। अगर सपोज फ्रेंड्स की वही रहता कि एक R percent R one percent बढ़ रहा है यानी प्लस हो रहा है और एक आर टू परसेंट माइनस हो रहा है, तब के सेंस में क्या करते, आर वन तो बढ़ता, आर वन और माइनस आर टू करते और ये दोनों गुना कर रहे हैं ना, तो प्लस माइनस माइनस यानी minus R one into R two by hundred ये कर देते, फिर हो जाता ये। और भी कुछ क्वेश्चन आता है, जैसे हमारे पास आएगा एक्सपेंडिचर कंजम्पशन का आएगा कि मतलब इतना उसने खर्च कर दिया और इतना उसने बचा लिया, इस तरीके के भी क्वेश्चंस आते हैं, तो उसके लिए भी हम ध्यान रखेंगे। एक्सपेंडिचर बराबर क्या होता है, प्राइस। एक्सपेंडिचर बराबर क्या होता है, एक्सपेंडिचर यानी कि खर्च, तो खर्च बराबर क्या होता है, रेट गुना कंजम्पशन, प्राइस इंटू कंजम्पशन, हमारे पास ये आता है एक्सपेंडिचर बराबर, ठीक है। जैसे कि इससे रिलेटेड हम क्वेश्चन को देख सकते हैं, इससे रिलेटेड हमारे पास क्वेश्चन है कि due to increase in price of sugar by 20% a man reduces his consumption by 10%, then find percent increase in his expenditure. मतलब कह रहा है कि चीनी के दाम में 20% की बढ़ोतरी होने पर कोई इंसान है वो अपना क्या करता है, 10% खर्च कम कर देता है, तो कितना खर्च उसका बढ़ गया ये निकालना है। तो अभी हमने क्या देखा, एक्सपेंडिचर बराबर क्या होता है, price into consumption. Okay, price कितना बढ़ रहा है, 10% बढ़ रहा है, कंजम्पशन कितना कम हो रहा है, माइनस यानी 10% कम हो रहा है, तो कम होने का मतलब माइनस में, ठीक है। अभी हमने क्या किया था, आर वन आर टू वाला चीज देखा था, तो सेम उसी पर है दोस्तों, और कुछ भी नहीं है। 20% बढ़ गया, माइनस टेन परसेंट और plus minus minus two hundred by ten, यानी कि फाइनल इंक्रीज कितना हो गया, फाइनल इंक्रीज हो गया 8%। कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए वैसे। अब कह रहा है अगला क्वेश्चन क्या है, अब कह रहा है कि एक आदमी जो है, a man marks 20% more price on his object and sells 5% discount, discount, then find the profit. आप देख सकते हो मॉल्स में जनरली ये चीज़ होता है, हमारे पास क्या वो बोलते हैं 50% ऑफ है, और रेट क्या करते हैं वो रेट बढ़ा देते हैं, रेट बढ़ाने के बाद उस पर डिस्काउंट दे देते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पर कह रहा है कि 20% क्या किया उसने, बढ़ा दिया, और घटा कितना रहा है, डिस्काउंट दे रहा है 5%, तो प्लस माइनस माइनस यहाँ हो गया, यानी ओवरऑल उसे कितना का बेनिफिट हो जाएगा, 14% का बेनिफिट हो जाएगा, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है हमारे पास, what percent water must a man mix in a milk so that after selling on, uh, cost price he get 20% profit. Friends इसमें ना इस क्वेश्चन को आप देखो क्या कह रहा है कि कितना दू उसमें, उसमें पान, दूध में पानी मिलाना चाहिए कि कॉस्ट प्राइस पर बेचने पर उसे 10% का प्रॉफिट हो, है ना, 20% का प्रॉफिट हो। तो फ्रेंड्स जितना परसेंट वो पानी मिलाएगा उतना परसेंट उसे प्रॉफिट होगा, है ना। तो उसे 20% वाटर मिलाएगा तो 20% का प्रॉफिट हो जाएगा।
ठीक है, अब कह रहा है क्वेश्चन कि if radius of a circle increase by twenty percent find percent increase. ठीक है, तो इसमें क्या है कि सर्कल का रेडियस कितना बढ़ा दिया जा रहा है, ट्वेंटी परसेंट बढ़ाया जा रहा है ना। ठीक है, एरिया क्या होता है सर्कल का, पाई आर स्क्वायर होता है ना, पाई आर स्क्वायर हो रहा है, यानी pi into R into R, यही तो होता है। देखो फ्रेंड्स, मैं ये जो क्वेश्चन दे रही हूँ ना, इसको देने का मतलब है कि जो मैंने पहले रूल बताए उसे बस एक बार हम कुछ एग्जाम्पल के थ्रू देख लें, और कुछ नहीं है। पहले हमने कंसेक्यूटिव जो इंक्रीज हो रहा था वो देखा था, आर वन परसेंट बढ़ रहा है, are two percent बढ़ रहा है ऐसा। तो यहाँ भी तो दो बार आर आर परसेंट बढ़ रहा है ना, तो सेम रूल लगा देंगे हम, ट्वेंटी परसेंट बढ़ा प्लस ट्वेंटी परसेंट बढ़ा और फिर twenty two twenty by hundred, यानी कितना ओवरऑल बढ़ गया एरिया, फोर्टी फोर परसेंट बढ़ गया। अब दूसरी चीज़ आप देख लीजिए, एरिया तो फोर्टी फोर परसेंट बढ़ गया, पर इसका पेरीमीटर की अगर देख ले तो कितना पेरीमीटर बढ़ेगा। पेरीमीटर क्या होता है, two into L plus B ना, ठीक है, यही तो होता है। अच्छा सॉरी, सर्कल है ना, तो पाई टू पाई आर होता है, टू पाई आर होता है, टू पाई आर। अब आप ये बताओ ना तो टू बढ़ सकता है ना पाई बढ़ सकता है, बढ़ेगा तो आर बढ़ेगा, तो जितना परसेंट यहाँ आर बढ़ रहा है उतना परसेंट पेरीमीटर बढ़ेगा, ये हमेशा आप याद रखना। अगर स्क्वायर का भी कहता, स्क्वायर का भी कहता तो भी सेम चीज रहता, अगर, अगर रेक्टेंगल का कहता तो भी सेम चीज रहता है ना। अब है if length and breadth of a rectangle increase ten percent and twenty percent respectively, okay, तो क्या करना है, इंक्रीज निकालना है। तो एरिया में क्या होता है, रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, एल इंटू बी होता है ना, यानी कि पहले इसमें भी टेन परसेंट बढ़ रहा है, इसमें भी टेन परसेंट, यानी कंसेक्यूटिव बढ़ रहा है, बढ़ रहा है ये। तो वैसे सेंस में क्या करेंगे हम, सेम वही वाला अपना रूल लगा देंगे, दस ऐसे जो हमने किया था आर वन are to वाला, दस प्लस बीस plus two twenty into ten यानी two hundred by hundred, zero से जीरो कट गया, यानी कि क्या हो गया इसका थर्टी टू परसेंट, किसमें बढ़ गया, थर्टी टू परसेंट एरिया में बढ़ जाएगा। पेरीमीटर में, पेरीमीटर में बढ़ने की बात हो रही है तो पेरीमीटर में क्या बढ़ेगा, पेरीमीटर में सेम रह जाएगा, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब है area and area when ratio between length and breadth is three is to two, okay ठीक है फ्रेंड्स, ये हो गया। अगला क्वेश्चन है ratio between weight of A and B is three is to two and weight of A increases ten percent, then by what percent of weight of B must increase or decrease so that their total weight become one thirty-four K G with the increase of eight percent. Friends, इस वाले क्वेश्चन को ना जब हम, मैं आपको नेक्स्ट रूल बताऊंगी तब ये बताऊंगी, अभी रिलेटेड देख लेते हैं दूसरे क्वेश्चन से। वैसे अगर आप चाहते हो तो मैं चलो इसको बता देती हूँ, बाद में डिस्क्राइब कर दूंगी। फ्रेंड्स क्या कह रहा है, यहाँ हमारे पास ए है और बी है, ए प्लस बी है, एरिया की बात की जा रही है ना, एरिया की बात की जा रही है, ठीक है। अब हम देखते हैं ए कितना है, ए का रेशियो हो गया तीन और बी का रेशियो दो हो गया, यही ना, तो टोटल कितना हो गया, ए प्लस बी फाइव हो गया, ओके। अब कह रहा है कि ए कितना है, increase by ten percent, A increase हो रहा है टेन परसेंट, बी का इंक्रीज हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है कुछ नहीं दिया हुआ है, तो हम एक्स परसेंट मान लेते हैं, ठीक है। तो क्या कह रहा है, ओवरऑल क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है आठ परसेंट, ओवरऑल इंक्रीज हो रहा है आठ परसेंट, ठीक है। हमने क्या किया, ऐसे क्वेश्चन में हम क्या करते हैं जनरली, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिए, टेन और इसको थर्टी हो गया, ये टू एक्स हो गया, ये फोर्टी हो गया, ये भी परसेंट में है फोर्टी परसेंट, टू एक्स बराबर टेन परसेंट तो एक्स बराबर फाइव परसेंट। जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा तो हम इस तरीके से सॉल्व करेंगे, बहुत ही ईजिली बन जाएगा ये क्वेश्चन, ठीक है। अब क्या कह रहा है, if radius and height of cylinder increase by increase by ten percent and twenty percent, ठीक है, रेडियस बढ़ रहा है कितना टेन परसेंट और हाइट बढ़ रहा है ट्वेंटी परसेंट, तो फाइंड परसेंट इंक्रीज। अच्छा आ, अब आप ये बताओ, सिलेंडर का जब है इसका वॉल्यूम सबसे पहले क्या होगा, वॉल्यूम क्या होता है सिलेंडर का, pi r square h, curved surface area two pi r h होता है, total surface area two pi r h plus r होता है, ठीक है। वॉल्यूम एंड रेशियो एंड ठीक है, ये चीज़ तो आपको अभी अभी बताऊंगी। ये हो गया, ये फॉर्मूला हमें जब याद रहता है तो आप देखो ना क्या है यहाँ पर कि पाई तो बिल्कुल कांस्टेंट रह जाएगा, वॉल्यूम में क्या फर्क आएगा वो मैं बता रही हूँ। पाई आर स्क्वायर एच है, पाई तो बिल्कुल कांस्टेंट है, यानी आर स्क्वायर है, यानी क्या हो रहा है आर इंटू आर, अभी आपको बताया था r into r into h हो रहा है ना, आर टेन परसेंट बढ़ रहा है तो टेन परसेंट और ten percent twenty percent plus वही आर वन आर टू वाला फॉर्मूला लगाते हैं तो टेन परसेंट का आर वन आर टू लगाएंगे तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन परसेंट हो जाएगा, और इतना इंटू हाइट का कितना हो जाएगा ट्वेंटी परसेंट हो जाएगा, ठीक है, हाइट का ट्वेंटी परसेंट, यानी हम ऐसे कर सकते हैं twenty one percent plus twenty percent और plus twenty into twenty one divided by hundred, इसको जब सॉल्व करेंगे तो फोर पॉइंट टू आएगा, ओके। यानी ओवरऑल हम जब जोड़ लेंगे तो कितना आ जाएगा फोर्टी फाइव पॉइंट टू परसेंट आ जाएगा। ये क्या है, इसके वॉल्यूम में इतना चेंजिंग आ गया। अब कह रहा है कि कर्व्ड सरफेस एरिया में चेंजिंग, तो कर्व्ड सरफेस एरिया में चेंजिंग आ जाएगी, आर और एच है ना, आर और एच है तो R ten percent plus twenty percent plus ten into twenty by hundred, यानी ऐसे हम जब काटेंगे तो उसके बाद कितना बच जाएगा, थर्टी टू परसेंट बच जाएगा। अब आगे कह रहा है कि टोटल सरफेस एरिया में कितना का चेंजिंग आएगा, तो टोटल सरफेस एरिया में कोई भी चेंजिंग नहीं आएगा, है ना। अब आ, वो कैन नॉट डिफाइंड, मतलब वो डिफाइन नहीं कर सकते हम कि टोटल सरफेस एरिया में चेंजिंग कितना आएगा। अब है volume when ratio between radius and height is two, two is to three. हाँ, अभी मैंने आपको बताया था ना, रेशियो जब दो नंबर्स का दिया रहे तो रेडियस को हम रे, रेडियस का रेशियो टू है और हाइट का तीन है, और क्या है वॉल्यूम कब हो जाएगा, वॉल्यूम आर स्क्वायर एच हो जाता है ना। तो यहाँ पर हम वॉल्यूम का देख, इसमें रेडियस अगर दो है, हाइट अगर इतना है तो पाई आर स्क्वायर एच ना, हाँ पाई तो बिल्कुल कांस्टेंट ही है, तो आर स्क्वायर यानी कि चार और गुना तीन यानी कि बारह हो जाएगा आर स्क्वायर एच। ठीक है, अभी कितना बढ़ रहा है, टेन बढ़ रहा है ना इसमें, इसमें हम देखेंगे आप टेन बढ़ रहा था और इसमें कितना बढ़ रहा था, ट्वेंटी बढ़ रहा था, ऐसे ही तो हो रहा था। ठीक है।